सफा विधायक ने बक्राइद पर लोगडाउन खतम करने की उठाई मांग। पर लुगडाउन करते हैं कि वो इन दो दिन में लोगडाउन ना लगाएं से लोग इद नहीं मना पाएंगे परेशानियां कि कुरबानी नहीं हो पाएंगी हम लोग सोशल डिस्टेंसिंग के साथ मेद मनाएंगे और जहां तक मज़ीतों में रवाज पढ़ने की बात है तो सबर कर लेंगे वह चाहें 5 अगस्तों यह 10 अगस्त वहीं संबल से सपाज सांसर डोक्तर शफीक रह्मान के उस बयान का पूरी तरह से समर्थन किया जिसमें उन्होंने कहा थे कि बकरा ईद पर सभी मजजी दे और एदगा खोल दी जाएंगी जिससे कि लाखों लोग एक साथ लोगडाउन में गुजर गई हमें पता नहीं चला कि किदर ईद आई और कहां चली गई इदुलजापन तीन दिन का चिहार होता है हम सरकार से मांग करते हैं इदुलजापन पहली अगस्त और दो अगस्त को लोगडाउन नहीं लगना चाहिए लोगडाउन लगने से लोगों को परिशानिया आएंगी इद नहीं मना पाएंगे सोचल डिस्टेंस के साथ हमें इद मनानी है गुरवानी करनी है मैं मांग करता हूँ आपके इस चैनल के मात्यम से कि इदुलजापर दो दिन का लोगडाउन समाप्त होना चाहिए सब्सक्राइब को देखते हुए महामारी को देखते हुए बिल्कुल हम घरों में नमाज अदा कर सकते हैं लेकिन दो दिन का लोगडाउन सरकार को बिल्कुल हटाना चाहिए इदुलजा को ध्यान में रखते हुए पांच अगस्त को आयोध्या में जो है राम मंदिक का शीले नायम चोने जा रहा है इसमें आपकर क्यारे है देखिए तो कोर्ट का फैसला है जब सिप्रिम कोर्ट ने फैसला दिया उस वद भी हमने सबर किया और अब ये पांच अगस्त को जाए या दस अगस्त को जाए हम तो सबरी कर सकते हैं अब ये कुर्बानी के जानमों को लेकर बाजार भी नहीं लगाया जा रहा है और नहीं लगने दिये जा रहा है अभी बर्ट साब का एक बयान था जिसमें के उन्होंने कहा था कि सभी विसल्मानों को नमाज परने की इजाज़त दी जाए और सभी को नमाज पाजाई इद कहा के आना है उसमें क्या आपका क्या कहना है देखिए इस महामारी को देखते हुए सोसल टिस्टाइज जरूरी है सामुईद कोई काम नहीं होना जाए मजजीद और इतका खुलने की मांग की थी बर्ट सामने मस्जीद दो खुली लिए पाँच आट में नमाज अदा कर रहे हैं समुई मुला पूरी इसतमाई तोर पर नमाज सफ के साथ अदा करने की मांग की थी और काफी इस उखल लेकर के ट्विट सब्सक्राइब करते हैं या आपका अट्यापिन नहीं मैं बर्ट साब के बयान का समर्तन करता हूं बर्ट साब ने जो मंग की है उन्होंने साथ इसाथ ये भी तो कहा है कि हम यीद की नमाज पढ़ने के बाद करोना जैसी महामारी के खात्मे के लिए दूआ कर हो सकता है यीद की नमाज हम लोग सामुए पढ़ें और उसमें दूआ करें और करोना का खात्मा हो जाए आपकी तो से मैसिज को इसी पढ़ाऊ इस खात्मे के लिए मैं तो यह कहना चाहूंगा कि सोशल डिश्टेंट रखें कुरबानी करें और घरों में रहें दूए